डो मेठट हैं एक तो sexual एक एसक्सवाल इसक्सवाल में bhai sheep हम लोग ‫जो है जुनरेट करते हैं पौधे को बीज से बोया और उसको बढ़ा किया बात खतं इसक्ष्ष्व cioè में जब आने हैं तो ग्राफ इंव अत पी ऊत हम अपने खाने के लिए करते हो मेरा प्लांट में सर्चता कर लेना चाहिए फ्रूट्स प्लांट मुश्टली जो है सारे अपने पास रहते हैं मेरा फ्रूट्स पर ही काम है अब इस सेक्टर में इतना सब्सक्राइब करें अब लोगों से मुश्किल समयज बड़े हैं तो अभी आप लोग आये हो यह इतना एरिया है वहां सब्सक्राइब करने तक आपको जो है नेश्टियर तक यह पूरा काम चालू हो जाएगा अभी हम कलार्ड जितनी एक्जोटिक वराइटियां महेंगों की है वो सारी हम अगा रहे हैं तो यहां मदर सारे सेट हो जाएंगे आप लोगों के लिए भविस्त में हो सकता है कि अब जाते जाते बहुत कुछ सीथ के जाओगे तो तो अस दिन मिल गए तो ध्यान आ गया मुझे तो वहीं आप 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 आए यह समझ रहे हैं आप जब भी आईए मेरे को रिंक कर लिए ठीक है ऐसे मताइए इसे मेरे पास अबी को आज मैंने सारे प्रोग्राम कैंसिल कि मेरा टाइम सेड्यूल इतना इंगेट है कि मैं रहते ही नहीं है अब हमारे ना रहने में मजा मार रहा है यह लिविंग है यहां भी रहना ज़रूरी है ठीक है और घर को पड़ी है जो पाई पर लिटरल है डिप के लिए अब कि यहां दो अकड लेंड है वहां से यहां तक है ग्रेटिंग और बडिंग मैं सारा आज बेटा रिकार्डिंग साइज करो मैं नफसरी वालों को भी बोलता हूं कि आप देखोगे यूटूब पे तो उसमें बहुत सारे डाउट है बेटा एक प्रेंट उठा के लाओ बड़ा आमका और एक अम्रुट का यह को नहीं लगा है यह जो पौधा है क्लोनल मैथट बोलते हैं ठीक है प्रफोगेशन में पहले तो समझे दो मेथड हैं एक तो सेक्षूल एक एसेक्षूल में बाई सीड हम लोग जो है जनरेट करते हैं पौधे को बीज से बोया और उसको बढ़ा किया बात खतम एसेक्षूल में ज क्लोनल बोलनहें कामरशल लेविल नर्तरी वाले क्लोनल बोलनहें यह सेमी ..... क्टिंग था रीक है तो यह क्या है सेमी हाड्वूड क्टिंग लगाई जाती है जैसे यह यहां पे पॉर्शन क्या है की प्लान त्यार कर रहा है कि सेमी हाड़ भूड केंग को यहां से जो है तीन या चायरिंज की cutting करके poly house में temperature maintain करके grow किया जाता है उसको colonal method बोलना है या नी cutting से semi hard food cutting से अधे को तयार किया जाता है बनाना में बहुत जादा commercial हो गया especially Taiwan pink variety में especially Taiwan pink variety में बहुत जादा commercial है बाकी बराइटी में इतना results नहीं आ रहा है restoran何 बाकि वराइटिघ्जं के लिए बेस्ट मेफ्ट हैरेर एक बाकि वराइटिंग क्या है एक तो रूट इस्ट होता आपका एक रूट लैंड जड़ला भाग होता है और एक उपर और ढहिक है करप सब्सक्राइब करें लाइट का फर्क देखो पौधे को बढ़ने के लिए क्या चाहिए बेस में क्या है तो इसलिए इसका ग्रोफ आल्रेडी जो है बहुत ज्याधा अच्छा है अब रेड डाइमंड गवाबा है हमारे पास ताइवान इतना बड़ा है उसमें तीन चार केजी हम फल ले रहे हैं इतने बड़े प्लांट में तीन से चार केजी हर्विष्टिक हमारी आ चुकी होती है लेकिन इसमें अभी मुझे कोई फ्रूट और यहां से लोगों ने एक फित से चाप चॉट काड डिया इसका टतेरर्ट है यहां से वने दिवाइटेंटांचिंट हमारी रहे है अब तीन ब्रांचों को हम डिवाइट करेंगे मालों तो इसको भी हम यहां से कटिंग कर रहा है हर सूट को एक या देड़ फिट पे कटिंग करेंगे डिवाइडेशन करेंगी क्योंकि हाइडेंसिटी में अगर हम सूट को कट नहीं करेंगे यहां किया तो दो सूट यहां से दो सूट यहां से चार हो गई तो इसको हमने ग्रो कराया तो देड़ दो फिट पे इसको हमने यह लगाए हम अदर इसको प्रूनर से कट करते हैं तो हम हाथ से दिखा रहें आपको अच्छा कट करते टाइम आप ध्यान रखेगा जो करते हैं इतना ठूट ठूड़िएगा पती के नीचे से ठूट होना चाहिए इतना जो है यह सूप के जाएगा तो यहां तक जाएगा इंफिक्शन नहीं फैलेगा और उसके तो स्लांटिंग कटका तो ज्यादा ज्यादा क्योंकि उसके पानी या कोई लिक्विड इकठा नहीं होता और उसके बाद कापर आक्सी क्लॉराइड का इस प्रे करना थे हैं वह सभी फंजिसाइट या कापर आक्सी क्लॉराइड कोई भी चीज आप जो है प्रियोग में ले सकते हैं यह ग्वाबा हो गया रेट डैमंड है इधर थोड़ा नक्सरी ब्लाग बच्चा हुआ पोदा है रखा है अभी बंबू भी चल रहे हैं सब कुछ है उदर लगाया बंबू यह ताइवान पिंक का पोदा यह जो रखा हुआ है कि ताइवान पिंक का इतना बच्चा है बाकी अपना 10,000-15,000 जैसे ही आता है और दारेक्ट पर्मर को ही डिलीवर हो जाता है यह जो लगा हुआ है यह फन यह ब्यानर भी है आप नाम सुने होंजें अब यह ब्यानर भी ब्यानर स्ट्राइवल निटेड का जो है प्रोडक्ट है और वन केजी ग्वाबा के नाम से भी फेमस है यह दिखें यह बड़े- साइज में बैगें के साथ आते हैं वह बंबू की कटिंग में लगाई है यह बंबू की कटिंग में लगाई है यह बहुत आपके ने की कर दो